हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? जैसा कि पहले के वीडियोस में हमने डिस्कस कर रहे हैं जनरल इंग्लिश और ग्रामर से रिलेटेड टॉपिक्स ले रहे हैं, और आज जो ग्रामर का टॉपिक या इससे पहले जो ग्रामर के टॉपिक रहे हैं उनमें SUBJECT VERB AGREEMENT का टॉपिक चलता रहा है। SUBJECT VERB AGREEMENT के हम सब जनरल रूल डिस्कस कर चुके हैं। हमने क्या सीखा उन रूल से, उस पर बेस्ड एक एक्सरसाइज आज हम करने वाले हैं। जो पहले के दो वीडियो हैं, जो हमने पहले दो वीडियो बनाए हैं आपके लिए, उनमें जनरल ग्रामर तो था ही था, SUBJECT VERB AGREEMENT पर जो रूल्स थे, जनरल रूल्स थे, वो भी हमने डिस्कस किए हैं। आशा करता हूं कि वो आप सबको वो रूल्स पढ़े होंगे, पहले वाले वीडियो देखे होंगे। यदि आपने वो रूल्स पढ़े हैं तो आज अपन जो एक्सरसाइज करने वाले हैं उस एक्सरसाइज को आप प्रॉपर वे में कर पाओगे। लेकिन फिर भी क्योंकि हो सकता है आप में से किसी ने वीडियो पहले नहीं देखे हों, तो उनके लिए कुछ वो जो जनरल रूल्स जो हमने डिस्कस किए थे उनका एक रिकैपिटलाइजेशन है, एक दोबारा से थोड़ा सा हल्का सा रिवीजन कर रहे हैं। उन रिवीजन्स में मेन जो एक पहला जो रूल्स था हमारा वो यही था, जब कोई सब्जेक्ट, कोई भी सब्जेक्ट इंग्लिश में जो सब्जेक्ट्स होंगे, जो भी सब्जेक्ट होगा joined by as well as, as well as से जुड़ा हुआ हो, विद से या इन एडिशन टू से, या और भी इसके अलावा होते हैं जैसे बिसाइड से जुड़ा हुआ हो, इन एडिशन से जुड़ा हुआ हो, तो उसके साथ जो जुड़े हुए हैं उन सब्जेक्ट्स डजेंट मैटर, वो सब्जेक्ट मैटर नहीं करेगा, सब्जेक्ट वही मैटर करेगा जो फर्स्ट में है। यदि मान लो आपके पास राम है अलोंग विद हिज फ्रेंड्स, तो विद हिज फ्रेंड्स जो है वो doesn't matter, Ram is does matter. यानी राम सिंगुलर है तो हमें सिंगुलर लगाना है। यदि फर्स्ट सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है तो हमें प्लूरल वर्ब का यूज करना है। नीचे एक्सरसाइज में फिर दोबारा से देखने को पढ़ने को मिलेंगे। पहले एक बार अपन क्विक रिवीजन कर लेते हैं। When a subject made of two or more nouns joined by and, ये बहुत सिंपल सा रूल है। जब कोई सब्जेक्ट एक या उससे एक से ज्यादा जो सब्जेक्ट्स हो और किससे जुड़े हुए हो, एंड से जुड़े हुए हो, definitely you will put there plural verb. कौन सी वर्ब लगाएंगे? राम एंड श्याम या ए एंड बी। ए कोई सब्जेक्ट है और बी कोई सब्जेक्ट है, डेफिनेटली आप यहां पर कौन सी वर्ब लगाओगे? प्लूरल वर्ब लगाएंगे। प्लूरल वर्ब्स जो दी हुई होती है वो दी हुई होती है सभी, जैसा कि पहले के वीडियोज में डिस्कस कर चुके, ऑल वर्ब्स आर प्लूरल। लेकिन सिंगुलर कब बनाते हैं? जब उनके साथ हम एस या ई एस लगा देते हैं। थर्ड रूल को देखेंगे, जब कोई सब्जेक्ट से पहले ईच या कोई सब्जेक्ट के रूप में ईच हो, एवरी हो, ईदर, नीदर या फिर मैनी ए, क्या हो, मैनी हो, ए हो, या इनके बाद में, तो ध्यान रहे किसका प्रयोग करेंगे, सिंगुलर वर्ब का ही प्रयोग करेंगे। आगे क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट रूल देखिए, इफ टू और मोर सब्जेक्ट्स, यदि दो या दो से ज्यादा subject joined by either, नीदर, नोर या नॉट या ओनली, not only या but also the verb agrees with the nearest subject. दो सब्जेक्ट दिए हुए हैं, जुड़े हुआ है किससे, या तो जुड़ा हुआ मिलेंगे किससे, इधर से या नीदर से या नीदर नोर से या not only से बट ऑल्सो से। तो जो फर्स्ट में जो सब्जेक्ट है उस, वो डजेंट मैटर, वो यहाँ पर नहीं आएगा, उसके अनुसार वर्ब नहीं आएगी। जो नियरेस्ट है, वर्ब के नियरेस्ट जो वर्ब है उसके अनुसार सब्जेक्ट जो है उसके अनुसार वर्ब का प्रयोग होगा। ये देखो नेक्स्ट जो रूल्स है वो ये है, रूल नंबर फाइव, या ये उनमें से कुछ ही रूल्स सुने हैं जो मेन मेन है, जैसे न्यूज है, फिजिक्स है, मैथमेटिक्स है, मीजल्स है, एथिक्स है, ये सब क्या होते हैं, इनके साथ हमेशा प्लूरल फॉर्म, देखने में ये प्लूरल लग रहे हैं लेकिन इनके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा, ऐसा हम डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट वन देखिए, जब कोई डिस्टेंस, कोई डिस्टेंस दिया हुआ हो, two kilometres, three kilometres distance हो या कोई अमाउंट्स हो, हंड्रेड है, थाउजेंड है, रिप्रेजेंट सिंगल यूनिट के रूप में उनको रिप्रेजेंट किया जाए या फिक्स्ड क्वांटिटी के रूप में उनको व्यक्त किया जाए तो वो उनके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। ये पहले वाले वीडियोस में ये रूल्स विद एग्जांपल्स अपन कर चुके हैं। आज हम केवल एक्सरसाइज कर रहे हैं जो SUBJECT VERB AGREEMENT के बेस्ड है। तो उसके लिए मैं तो क्विक रिवीजन के लिए कुछ पॉइंट्स अपन डिस्कस कर रहे हैं तुम्हारे, ताकि आपकी रिकॉल कर सको। और दूसरा नेक्स्ट वाला देखिए, जब कलेक्टिव नाउन, जैसे कलेक्टिव नाउन का मतलब जैसे ग्रुप है, हर्ड है, टीम है, कमेटी है, ये सिंगुलर ही आएँगे जब यदि ये यूनिट के रूप में प्रयोग हो। लेकिन जब ये कब यूनिट, यूनिट का मतलब बॉडी के रूप में, एक सिंगल बॉडी के रूप में हो तो सिंगुलर वर्ब, लेकिन प्लूरल वर्ब तब आएगी जब हम ग्रुप के अलग-अलग मेंबर्स की बात करें, अलग-अलग उस मेंबर ऑफ द ग्रुप की बात करें, तब इसके पास या इंडिविजुअल अलग-अलग की बात करें तो इनके साथ प्लूरल वर्ब आएगी। देखिए नेक्स्ट रूल भी देख लीजिए, नेक्स्ट पॉइंट जो है वो भी देखेंगे। मैंने पहले ये रूल्स डिस्कस कर चुके हैं, जैसे अनकाउंटेबल नाउन्स हैं, अनकाउंटेबल नाउन जान, जानते हो जिनको अपन काउंट नहीं कर सकते। अनकाउंटेबल नाउन्स वो होती है जिनको आप काउंट कर नहीं सकते। अनकाउंटेबल नाउन में जैसे फर्नीचर है, इक्विपमेंट है, स्टेशनरी है, लगेज है, वेदर है, एडवाइस है, ये सब सिंगुलर है और इनके साथ सिंगुलर ही वर्ब का प्रयोग होगा। नेक्स्ट वन देखिए, नाउन्स लाइक एमेंट्स है, कैंपासिस है और ग्लासेस है, गुड्स है, ट्राउजर्स है, चोंग्स है, पुलिस है, और पीपल है, ये सब डिस्क्रिप्टिव जो होते हैं वो हैं। The rich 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 एक तो ये, और इसके साथ यदि हम इसको नाउन बना लें तो the rich है, the blind है, the guilty है, ये ऑलवेज प्लूरल वर्ब, इनके साथ हमेशा प्लूरल वर्ब का ही प्रयोग होता है। ये सब डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट वन देखिए, इसी से रिलेटेड एक और लास्ट का है ये शायद टेंथ का। कुछ नाउन्स जैसे है बोथ सिंगुलर, कुछ ऐसे नाउन्स भी होते हैं जिनके साथ हम singular as well as plural verb का प्रयोग कर सकते हैं। कब? If you use plural verb with them, उनके साथ तो हमेशा कई बार वी आर ऑलवेज करेक्ट। यदि प्लूरल वर्ब का इनके साथ प्रयोग कर दे तो अक्सर करेक्ट ही रहते हैं, ठीक ही रहता है। लेकिन कई बार हम उनका सिंगुलर ठीक से यूज नहीं कर पाते। कई बार सिंगुलर वर्ब का यूज हो तो सकता है, लेकिन वहां पर प्लूरल तो डेफिनेटली हो सकता है, तो वो देख लेना। सिंगुलर केवल उन परिस्थितियों में जब आप क्लियर हो जाओ कि ये यूनिट के रूप में है, बॉडी के रूप में है, तो सिंगुलर नहीं, अन्यथा यदि मेंबर्स अलग-अलग इंडिविजुअल्स की बात हो रही हो तो वहां पर प्लूरल वर्ब का प्रयोग होगा। जैसे ऐसी कुछ ये जो नाउन्स होती हैं वो ये होती हैं, जैसे फैमिली है, गवर्नमेंट है, ऑडियंस है, और मीडिया है, कंपनी है, क्रू है, पब्लिक एटसेट्रा। ये सब चीजें हो तो आप इनके साथ देख लेना कैसा, कहीं पर तो सिंगुलर कहीं पर तो प्लूरल। यदि आप श्योर नहीं हो तो प्लूरल वर्ब का प्रयोग करें। यदि आप श्योर हैं कि यूनिट वाइज इसका प्रयोग हो रहा है, as a body, whole body के रूप में प्रयोग हो रहा है, तो सिंगुलर वर्ब का। जैसे आपने एक सेंटेंस देखना, इसी को क्लियर करने के लिए इसका एग्जाम्पल इसके साथ है। The whole family, the whole family is, the whole family is active. यहां पर ये यूनिट है, पूरे परिवार की एक यूनिट ग्रुप के रूप में है, ग्रुप के रूप में है, तो इसके साथ हमने किसका प्रयोग किया, सिंग-, सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया है। इसके साथ हमने किसका, सिंगुलर। लेकिन नीचे देखो एक बार, ये एज ए कलेक्टिव नाउन के रूप में प्रयोग हुआ था और यूनिट के रूप में प्रयोग हुआ था, इसलिए आपने इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग कर लिया। अब नेक्स्ट वन देखना, नेक्स्ट वन ऐसे ही सेंटेंस है, the family have met their various obligations. यहां पर परिवार के अलग-अलग मेंबर्स के बारे में बात हो रही है, अलग-अलग मेंबर्स है, परिवार के हर सदस्य के बारे में हो रही है, तो उनके हर परिवार के हर सदस्य की अपनी अपनी ऑब्लिगेशंस है, अपनी अपनी बाध्यताएं हैं, अपनी अपनी मजबूरियां हैं। तो यहाँ पर अलग-अलग इंडिविजुअल के रूप में अलग-अलग मेंबर्स की बात हो रही है, डिफरेंट मेंबर्स की बात हो रही है, मेंबर्स की बात हो रही है, अलग-अलग डिफरेंट मेंबर्स की बात हो रही है। तो यहाँ पर आपको हेल्पिंग वर्ब के रूप में किसका प्रयोग करेंगे या वर्ब के किसके रूप में, प्लूरल वर्ब का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट वन देखिए, नेक्स्ट वन देखो।
ये देखो, इसी तरह का एक और सेंटेंस है, जैसे ऑडियंस है, ऑडियंस कलेक्टिव नाउन है। यदि ऑडियंस में भी अलग अलग मेंबर्स की बात करें तो प्लूरल हो जाएगा। ऑडियंस एज ए यूनिट के रूप में प्रयोग करें तो उसके साथ किसका प्रयोग होगा? यूनिट के रूप में, तो उसके साथ सिंगुलर का प्रयोग होगा। जैसे एक एग्जांपल है द ऑडियंस, जो कि इंडिविजुअल के रूप में बात कर रहे हैं, ऑडियंस क्लैमरिंग कर रही थी मोर सॉन्ग्स की, but the singers left the stage, singer चले गए स्टेज पर बिना उनकी बात को सुने हुए। तो यहाँ पर जो ऑडियंस वैसे singular as a singular use कर सकते थे आप, एज ए सिंगुलर उसका यूज कर सकते थे, लेकिन ऑडियंस में आपने देखा कि अलग अलग सदस्य अलग अलग शायद सॉन्ग की डिमांड कर रहे होंगे और उस डिमांड को देखते हुए वो उसने उसकी डिमांड को एग्री नहीं किया और निकल गए। तो यहाँ पर अलग अलग मेंबर्स की, डिफरेंट मेंबर्स की बात हो रही है। यहाँ डिफरेंट मेंबर, किसके डिफरेंट मेंबर? ऑडियंस में जो ऑडियंस थी ना उसके अलग अलग मेंबर्स की बात हो रही है। तो अलग अलग मेंबर्स की बात हो रही हो तो प्लूरल का वर्ब ही यूज हो गई, प्लूरल वर्ब आएँगी। ये था केवल क्विक रिवीजन के लिए कुछ पॉइंट्स थे आपके लिए। अब आता है जो अपना आज मेन क्लास यहाँ से स्टार्ट होती है, वो क्लास क्या है आपकी, आपको क्या करना है, एक्सरसाइज करनी है। अब तक आपने SUBJECT VERB AGREEMENT के कितने रूल्स प्रॉपरली तैयार किए हैं, इस बात को असेस करने के लिए आपके लिए एक्सरसाइज है, इसमें मैं आपकी मदद कर रहा हूं, आप भी इस देखो। आप जैसे फर्स्ट सेंटेंस है मिस्टर साइमन, जो ग्रेट पेंटर भी है, फिलांथ्रोपिस्ट भी है, वो अराइव्ड हैज और हैव में से आपको फाइंड आउट करके चूज करके लिखना है। आप सोचो कि जो मिस्टर साइमन है और जो ग्रेट पेंटर है या फिलेंथ्रोपिस्ट है, ये किसी एक सोचना नहीं है, डेफिनेटली आपको पता चल गया होगा कि मिस्टर साइमन ही पेंटर है, मिस्टर साइमन ही फिलेंथ्रोपिस्ट है। क्यों? अगर ये अलग-अलग होते तो द ग्रेट पेंटर और द फिलेंथ्रोपिस्ट होता, यानी ये डिटर्मिनर्स केवल पेंटर के साथ लगा हुआ है, अर्थात मिस्टर साइमन ही पेंटर है और मिस्टर साइमन ही फिलेंथ्रोपिस्ट है। तो ये इसका मतलब सिंगुलर है, सिंगुलर है तो सिंगुलर के साथ आपको अच्छे से पता भी है किसका प्रयोग करेंगे, हैज और हैव में से आपको एक चुनना पड़े तो आप क्या चुनोगे, हैज का प्रयोग करेंगे क्योंकि ये सिंगुलर है। नेक्स्ट वन देखिए, bread and butter, bread and butter, ये दो सब्जेक्ट देखने को तो टू नाउन्स नजर आ रही हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि भाई ब्रेड अलग है, बटर अलग है, एंड से जुड़ा हुआ है, और ब्रेड एंड से जुड़े हुए दो नाउन के साथ तो हम प्लूरल वर्ब का प्रयोग करते हैं। लेकिन ये सब्जेक्ट आप गौर करिए कि ब्रेड एंड बटर दोनों सब्जेक्ट मिलकर के, यानी कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स जो ऐसे नाउन्स जो दो मिलकर के किसी एक के बारे में यूनिट को शो करते हैं, यानी डेली फूड को, ये डेली फूड उसका सिंगुलर है, तो यहाँ पर आपको सिंगुलर ही वर्ब लेंगे। मिलकर के ब्रेड और बटर दोनों से बना है, एक दोनों को मिक्स करने पर फूड तैयार हुआ है, तो यहाँ पर ये singular as a singular treat होगा, यानी यहाँ पर इसका किसका प्रयोग हुआ, इज का। नेक्स्ट वन भी देखो ऐसा ही है, सेम स्लो एंड स्टेडी, और फिर किसको, किसके लिए है, रेस, रेस अनकाउंटेबल है, तो इसका मतलब अनकाउंटेबल सिंगुलर होता है, सिंगुलर है तो यहाँ पर वर्ब एज इनमें से चुननी है आपको विन या विंस। जैसे कि अपन पहले डिस्कस कर चुके हैं, विन तो प्लूरल है, विन वर्ब जो है वो प्लूरल है। प्लूरल कैसे पता चला कि all verbs in English are plural, वो प्लूरल ही होती है। अब हमें तो चाहिए यहाँ पर कैसा चाहिए, सिंगुलर चाहिए, तो स्लो एंड स्टेडी एक सिंगुलर सब्जेक्ट है, ये अलग नहीं है, क्योंकि अलग तब होता जब ये अलग अलग बातें होती। ये तो रेस दोनों मिलकर के रेस बना रहे हैं, तो सिंगुलर यूनिट के रूप में होगा। तो यहाँ पर किस चीज का प्रयोग करोगे आप, किसका, आप यहाँ पर क्या आना चाहिए, विंस आना चाहिए। ऊपर आपने क्या किया था, सिंगुलर is किया था। नेक्स्ट वन देखो, the jury, jury का मतलब पैनल होता है जजेस का, मोर देन वन जज is as known as jury. जो पैनल है, अब देखना, the jury unanimous their decision was were, यानी वो मिलकर के सभी ग्रुप, सारा ग्रुप जो पैनल था वो एक राय में था, एक उन्होंने मिलकर के सामूहिक रूप से, यानी एक तरह से उनका निर्णय एक था, तो ये सिंगुलर के रूप में ही ट्रीट होगा। अगर उनके वो डिवाइडेड हो जाते, उनके अलग अलग ओपिनियन हो जाते, तो वो डिफरेंट होते, तब प्लूरल वर्ब आती। लेकिन वो दोनों यानी उस पैनल में दो होंगे या दो से ज्यादा होंगे, जूरी एक पैनल का हो गया, तो उन्होंने अनानमियस जो था उनका वो डिसीजन लिया, तो यहाँ पर कौन सी प्रयोग करेंगे, सिंगुलर वर्ब का ही प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट वन देखिए, जिसके साथ अभी पढ़ा था अपने क्विक में, ईच हो, एवरी हो, नन हो, नो वन हो, इनके साथ हमेशा सिंगुलर सब्जेक्ट का ही प्रयोग, सिंगुलर सब्जेक्ट का ही प्रयोग, सिंगुलर सब्जेक्ट का ही प्रयोग करेंगे। कैसे, जैसे यहाँ पर क्या होगा, यहाँ क्या होना चाहिए, इज, कि किसका प्रयोग होना चाहिए, इज का प्रयोग होना चाहिए। क्यों, क्योंकि एवरी से वो सेंटेंस स्टार्ट है। तो नेक्स्ट वन देखिए, जैसे नेक्स्ट वन देखोगे तब और पता चल जाएगा। नेक्स्ट एग्जांपल देखो आप, ये भी एग्जांपल उसी से मिलता जुलता है। अभी तो बोला था आपको, नन हो, एवरी हो, ईच हो, इन सब के साथ सिंगुलर वर्ब का ही प्रयोग होता है। तो यहाँ पर भी क्या आना चाहिए, नन ऑफ देम, यहाँ क्या आना चाहिए, हैज और हैव में से चुनने, चुनोगे तो क्या चुनोगे, हैज का प्रयोग, क्योंकि सिंगुलर वर्ब है। None of them has, has completed their assignment. तो नेक्स्ट वन देखिए, नेक्स्ट वन।
नेक्स्ट वन भी ऐसा ही एग्जाम्पल्स है, देखोगे पता चलेगा। जैसे ईदर है, ईदर my mother और my father, आप इनको दो डिफरेंट सब्जेक्ट नहीं है, ये दो डिफरेंट नहीं है। मैंने अभी लिखवाया था कि यदि ईदर से जुड़ा हुआ हो या और से जुड़ा हुआ हो, दो देखने को दो लग रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आपको सोचना पड़ेगा कि जो नियरेस्ट है वो देख लो या तो, और, और से ईदर से, तो इनमें क्या होगा, सिंगुलर ही वर्ब का प्रयोग होगा। ईदर my mother और my father is coming to the meeting, इन दोनों में से एक है तो सिंगुलर ही वर्ब का प्रयोग होगा। अब देखो ये नेक्स्ट वन, इससे क्लियर हो जाएगा। ये दूसरा है, the dogs और the cats, the dog singular है, the cats plural है। अब यहाँ वर्ब कौन सी लगेगी, इज या आर? आप सोचो कौन सी लगनी चाहिए। मैं अभी जो डिस्कस किया था, जो नियरेस्ट है, सबसे जो नियरेस्ट, नियरेस्ट सब्जेक्ट क्या है, the cats, और से जुड़ा हुआ हो लेकिन नियरेस्ट सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब लगेगी, तो यहाँ पर नियरेस्ट क्या है, कैट्स, तो यहाँ इज का प्रयोग नहीं होगा, किसका प्रयोग होगा, आर का। आप कंफ्यूज ना हो, ईदर या और से जुड़े हुए जो नियरेस्ट सब्जेक्ट के साथ, के अनुसार वर्ब लगती है। नेक्स्ट वन देखो, वन ऑफ, चाहे वन ऑफ के बाद में प्लूरल नजर आएगा और आप गलत ना सोचें, यहाँ आर का प्रयोग नहीं होना चाहिए, यहाँ किसका प्रयोग होगा, सिंगुलर, क्योंकि मेन सब्जेक्ट क्या होगा, वन ऑफ। वन ऑफ के बाद में प्लूरल प्रोनाउन दिया भी हुआ हो तो उसका रोल नहीं होता, वन ऑफ सिंगुलर है तो यहाँ किसका प्रयोग होगा, इज का प्रयोग होगा। इसी तरह ये सिंपल सी एक्सरसाइज है, मैं केवल आपको प्रैक्टिस के लिए करवा रहा हूं। नेक्स्ट वन देखिए, अब ये देखो आप, the man with all the birds, अपन ने एक रूल्स पढ़ा था, आज भी क्विक रिवीजन में पढ़ा था, यदि कोई सब्जेक्ट विद ऑल से जुड़ा हुआ हो, अलोंग विद से जुड़ा हुआ हो, इन एडिशन टू से जुड़ा हुआ हो, बिसाइड से जुड़ा हुआ हो, एज वेल से, एज वेल एज से जुड़ा हुआ हो, तो वो उसका नहीं होता, जो फर्स्ट सब्जेक्ट क्या है उसी के अनुसार वर्ब आएगी। आप देखने को देख रहे हो कि यहाँ बर्ड्स है, तो बर्ड्स नहीं देखना, ये जुड़ा किससे है, विद से। मेन सब्जेक्ट कौन सा है, the man. Man में क्या आना चाहिए, सिंगुलर है तो सिंगुलर होगा लीव, लीव नहीं होगा, ये तो प्लूरल वर्ब हो गया। सिंगुलर बनाने के लिए हमें उसके साथ क्या लगाना पड़ेगा, एस, लीव्स। नेक्स्ट वन देखिए, ईदर आंसर। अब ईदर के साथ, नीदर के साथ, ये जो होते हैं इनके बाद में हमेशा सिंगुलर वर्ब ही आएगी। सिंगुलर वर्ब का मतलब इज का प्रयोग होगा। इसी तरह ये देखो फिर आ गया एवरी, Every one of those books, ये बहुत सारी बुक्स हैं, ये मैटर नहीं कर रही। मैटर क्या कर रहा है? ईच हो, एवरी हो, तो ये ध्यान रखना, ईदर हो तो इसके साथ सिंगुलर ही वर्ब का प्रयोग होगा। यहाँ पर भी किसका प्रयोग हो गया? इज का। इस तरह आप प्रैक्टिस करोगे तो practice makes a man perfect वाली बात है। जितनी एक्सरसाइज करोगे उतना ही ये जो टॉपिक है SUBJECT VERB AGREEMENT का, ये आपको क्लियर होता जाएगा। रूल्स अपन ने पहले वाले वीडियोस में पढ़ लिए हैं और आज भी मैंने क्विक रिविजन्स में करवाए हैं, और थोड़ा सा प्रैक्टिस के लिए और कुछ एग्जाम्पल्स ले रहे हैं अपन। ये देखो, नो बॉडी वही फिर आ गया सब्जेक्ट, पहले बार बार डिस्कस कर चुके हैं। नो बॉडी के बाद में सिंगुलर वर्ब का ही प्रयोग होगा। सिंगुलर वर्ब नो नहीं होती, क्योंकि वर्ब तो सिंगुलर वो होती है जिनके साथ एस या ई एस लगाएँगे, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए? नोज। क्या आना चाहिए? Knows. Nobody knows the trouble I have seen. Next one देखिए, फिर ये भी, ये भी रूल्स आज ही डिस्कस किया था। द क्या? The movie, ये including all the previews, previews, all the preview, इसका कोई रोल नहीं है, इस प्रीव्यूज का, प्रीव्यूज का कोई रोल नहीं। मूवी देखो, मूवी सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट हो तो उसके साथ सिंगुलर ही वर्ब का प्रयोग होगा, और सिंगुलर वर्ब क्या होगा बेटा? टेक नहीं, टेक्स होगा। टेक नहीं, टेक्स। बार बार कह रहा हूं, वर्ब जितनी भी इंग्लिश में होती है वो प्लूरल फॉर्म में होती है। सिंगुलर वर्ब तो वो तब बनती है जब हम उनके साथ एस या ई एस का प्रयोग करते हैं। तो ध्यान रहे ये सब बातें आपको पहले जो जनरल रूल्स पढ़े हैं उनमें ये सभी हैं। इसी तरह नेक्स्ट वन देखिए, the players फिर आ गया, एज वेल एज से जुड़ा हुआ है कैप्टन। सब्जेक्ट तो ये है, ये एज वेल एज इसको देख करके आप नहीं लगा रहे। अब यहां देखो the players as well as the captain, इसको देख करके अगर आपने ये सोचा कि सिंगुलर है और आपने इसको सिंगुलर वर्ब पुटअप कर दिया, गलत हो जाएगी, क्योंकि एज वेल एज के बाद जुड़े हुए कोई भी सब्जेक्ट का कोई मैटर नहीं होता, अर्थात उसका कोई रोल प्ले नहीं होता। यहां पर आप ध्यान करें, यहां क्या आना चाहिए, पहला सब्जेक्ट हमारा क्या है, प्लेयर, और प्लेयर प्लूरल है तो यहां पर प्लूरल वर्ब का ही प्रयोग होगा, अर्थात इसमें किसका प्रयोग होगा, वांट का ही प्रयोग होगा। इसी तरह नेक्स्ट वन देख लीजिए, नेक्स्ट वन देखोगे, नेक्स्ट वन देखिए बेटा, ये है, ये भी काफी बार, काफी जो भी एग्जाम्स होते हैं अक्सर उन एग्जाम्स में इस तरह के मिल जाते हैं। The committee, committee एक कलेक्टिव नाउन है। कलेक्टिव नाउन में देख लेना, यदि कलेक्टिव नाउन ग्रुप के रूप में, यूनिट के रूप में प्रयोग हो, जैसे ज्यूरी था, कमेटी थी, क्लास है, है ना, तो ये सब चीजें जो कलेक्टिव नाउन्स होती है उनमें ये देखना अगर वो यूनिट के रूप में प्रयोग हो तो वहां पर उसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। यदि वो अलग-अलग डिफरेंट मेंबर्स के रूप में प्रयोग हो तो वहां प्लूरल वर्ब का प्रयोग होगा। अब यहां पर आपको डिसाइड करना है डिबेट्स आना चाहिए या डिबेट।
Debate these question carefully, तो ये पूरी कमेटी ने मिल करके group as a group as a collective noun के रूप में प्रयोग हुआ है। तो यहाँ पर क्या आएगा बेटा? डिबेट्स। इंडिविजुअल नहीं है, कलेक्टिव है, तो कलेक्टिव में तो सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। इसी तरह नेक्स्ट वन देखना, इससे और क्लियर हो जाएगा तुम्हें। The committee members, अब कमेटी अपने आप में मैटर नहीं कर रही, अब कमेटी मेंबर्स आ गई, यानी मोर देन, अब ये यूनिट के रूप में नहीं है, अब ये अलग-अलग डिफरेंट मेंबर्स के बारे में है, और डिफरेंट मेंबर्स के बारे में हो तो आप इसको as a plural verb use करेंगे, और प्लूरल वर्ब क्या होगी? लीड। क्या होगी? लीड। यानी यहाँ पर आप सिंगुलर वर्ब ना समझे, सिंगुलर समझते तो लीड्स लगाते, लेकिन क्योंकि मेंबर्स अलग-अलग मेंबर्स की बात हो रही है तो डेफिनेटली अलग-अलग मेंबर्स की बात हो रही है तो वर्ब भी हमारी कौन सी आएगी? प्लूरल वर्ब का ही प्रयोग होगा। नेक्स्ट वन पे चलते हैं। ये केवल आपकी प्रैक्टिस के लिए है, बार-बार कह रहा हूं केवल आपकी प्रैक्टिस के लिए है। आशा करता हूं आप भी प्रैक्टिस पहले करते रहेंगे और कुछ ऐसे सेंटेंसेस जो आज मैंने करवा रहा हूं ये भी आपके लिए हेल्पफुल होंगे। अब सुनो, your pants is are at the cleaners, यानी क्या है यहाँ पर pants, pants you know two parts होते हैं, टू जैसे स्लीव्स होती हैं उसी तरह उसकी भी अपने दो पैंट्स के, तो यहाँ पर ये पैंट्स is और आर में से डिसाइड करो ये, क्योंकि जैसे सीजर्स है, पैंट्स है, स्पेक्स है, इनके साथ हमेशा ही प्लूरल का प्रयोग होगा, तो यहाँ आएगा आर। नेक्स्ट वन देखो, ये देयर, देर का प्रयोग कर रखा है, इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है, देर एक इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है और इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट का वर्ब से कोई मेल नहीं होता। देर के बाद यानी वर्ब के बाद दिया हुआ जो भी दे रखा है वो सब्जेक्ट मैटर करता है। आपने यहाँ देखा 15 क्या है, कैंडीज है, तो सब्जेक्ट रियल सब्जेक्ट तो कैंडीज है न कि देयर, तो ये कैंडीज तो प्लूरल है, तो इसके साथ प्लूरल ही वर्ब का प्रयोग होगा, और प्लूरल वर्ब क्या है बेटे, वर्ब क्या है, वर्ब, तो यहाँ पर वर्ब का प्रयोग होगा। इसी तरह आपने डिस्कस किया था पहले जनरल रूल्स में, जैसे 10 माइल्स, 10 माइल्स डिस्टेंस को शो करता है, याद करो, याद आएगा आपके, अपने जनरल रूल्स में पढ़ा था, डिस्टेंस को बताने वाले, अमाउंट को बताने वाले जो नाउन्स होते हैं वो एज ए यूनिट के रूप में प्रयोग होंगे, तो उनके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग हुआ। यहाँ पर 10 माइल्स डिस्टेंस को शो कर रहा है, आर का प्रयोग नहीं होगा, यहाँ पर किसका प्रयोग हुआ, इज का प्रयोग होगा। इसी तरह नेक्स्ट वन पे चले, द, अब देखो man and women, man and women, ये तो सिंपल सा है, मैन अलग है, वुमेन अलग है, एंड से जुड़े हुए हैं, डेफिनेटली आपको इसके साथ सिंगुलर वर्ब नहीं लगानी, क्या लगानी है, प्लूरल वर्ब। प्लूरल वर्ब यहाँ पर क्या आएगी, आर, तो ये आर का प्रयोग कर दिया आपने। बहुत सिंपल है, अगर रूल्स आपके पास तैयार हैं तो आप रूल्स को तैयार करके इनको बहुत आसान ढंग से और बेहतर ढंग से आप लिख सकते हो या इनको सोल्व कर सकते हो। नेक्स्ट वन देखिए, The students and women, क्या है स्टूडेंट्स, अब, अब देखो the students accompanied by their teacher, फिर मैं बार बार कह रहा हूं एज वेल एज से, इन एडिशन टू से, बिसाइड से, अलोंग विद से, ये सब इंक्लूडिंग से, ये जुड़े हुए जो सब्जेक्ट और होते हैं इनका कोई मैटर नहीं होता। मेन सब्जेक्ट इनमें स्टूडेंट्स। अब ये देख लो कैसा है, स्टूडेंट्स प्लूरल है तो प्लूरल के साथ आप किसका प्रयोग नहीं करेंगे, हैज का, किसका करेंगे, हैव का। तो यहां पर क्या लिखेंगे, हैव। नेक्स्ट वन देखिए, the man standing in front of the car, the man standing, आपको लग रहा है कि सेंटेंस कंप्लीट करते करते बहुत, man standing in front of the car ये जुड़ा हुआ है ना, तो इसको आप सोचें कि सब्जेक्ट तो केवल हमारा ये क्या है, the man singular है, तो ये क्या आ जाएगा, सिंगुलर ही वर्ब आएगी और सिंगुलर वर्ब क्या हो गई, इज का प्रयोग हो जाएगा। तो ये सब जब तैयार होंगे जब आपके जर्नल रूल्स तैयार होंगे, और जर्नल रूल्स आप हम पहले दो वीडियोस में कर चुके, आज भी अपन क्विक रिवीजन उनका कर चुके हैं। अगर वो रिवीजन करके आप इनको करने बैठेंगे तो आप बहुत आसान ढंग से इनको कर पाएंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, ये भी देखो, not only girls, not only girls but also boys, not only girls but also boys was और वर अलाउड टू कम here. बस सोचिए, अब नियरेस्ट सबसे ऐसे सेंटेंसेस में तो आप जो नियरेस्ट सब्जेक्ट है not only but also से जुड़े हुए वाले में, तो उनमें उसके अनुसार वर्ब भर दीजिए। बॉयज दिख ही रहा है तो यहां पर कौन सा प्रयोग होगा, वर का प्रयोग होगा। नेक्स्ट वन देखो, अब यहां पर मोर देन वन सब्जेक्ट नजर आ रहे हैं, आई है, यू है और ये भी कोई अरीसा नेम एक अदर सब्जेक्ट नजर आ रहा। डेफिनेटली किसके अनुसार वर्ब आएगी, देखो आई, यू और अरीसा, तो मोर देन वन हो गए तो क्या हो जाएगा, इसका प्रयोग तो इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि ये सिंगुलर नहीं मान रहे हम, प्लूरल है, तो यहां पर किसका हो जाएगा, are going, are going to visit the zoo. अब ये देखो, ये हाफ ऑफ the Apple, यानी एप्पल का कुछ, एप्पल एक है उसके पास, उसी का कुछ हिस्से की बात हो रही है, तो ये पार्ट है, एप्पल का पार्ट है, तो ये हमेशा सिंगुलर के रूप में ही प्रयोग होगा। तो यहां पर क्या आना चाहिए, वोज का प्रयोग होगा। किसका, वोज का। ये ऐसे। ये नेक्स्ट वन देखो, war and peace, War and Peace is a novel written by Leo Tolstoy. तो ये बुक का नाम है। जैसा कि हम जनरल रूल्स में डिस्कस किया था, वॉर पीस, ये ये क्या है, एक सब्जेक्ट, एक बुक का नाम है। ऐसे ही किसी बिल्डिंग का नाम हो, किसी बुक का नाम हो, किसी मैगजीन का नाम हो, तो वो मैगजीन का नाम चाहे प्लूरल फॉर्म में दे रखा हो, लेकिन वो as a singular he treat किया जाता है। तो यहाँ पर क्या आना चाहिए, यहाँ क्या आना, War and Peace is a novel written या is a novel, ये नहीं था बेटा। यहाँ पर किसका प्रयोग दे रखा होगा ब्लैंक्स में, इज और आर दोनों में से एक चुनना है। Novel written by Leo Tolstoy, तो ये तो सिंगुलर है, सिंगुलर है तो क्या आना चाहिए, इज. किसका प्रयोग होना चाहिए, is. Is a novel है, ये एक ही बुक का नाम है, बुक का नाम हो, बिल्डिंग का नाम हो, तो सिंगुलर वर्ब का ही प्रयोग करते हैं। जैसे नेक्स्ट वन पे चले, हाँ लगभग लगभग, और ये, ये ऐसी ही कुछ एक्सरसाइज और भी आप अपने आप भी कर सकते हो, उन एक्सरसाइज में प्रैक्टिस कर लेना। जनरल रूल्स आपके पास हैं, जैसे और सिंपल सिंपल सी बातें होती हैं, जैसे मैं ये कहता हूं सिंपल जो रूल्स हैं उनके साथ जो रूल्स, जैसे एक ले दिया, मैं यहां लिखता हूं आई, और ये क्या है, I along with, I along with my friends, I along with my friends, और उसके आगे आपको गैप फिलिंग करना है। तो जैसे हैज और हैव में से चुनना है, हैज और have in दोनों में से चुनना है। Taken, taken dinner there, taken dinner there. तो आप डिसाइड करो यहां पर क्या है, अलोंग विद my friends, इसका किसके साथ मेन सब्जेक्ट क्या है यहां पर, आई, और ये जो अलोंग विद से जुड़ा हुआ है या इन एडिशन टू से जुड़ा हुआ है या और दूसरे जो बताए थे आपको बिसाइड से जुड़ा हुआ है, उनका कोई रोल नहीं होता। आई के साथ आप वैसे तो चाहते हैं सिंगुलर होता है, सिंगुलर के साथ हैज का प्रयोग करते हैं, लेकिन आई एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके साथ, क्योंकि हैज का प्रयोग तो थर्ड पर्सन और सिंगुलर होता है ना, तब उसका प्रयोग करते हैं, बाकी सब के साथ किसका प्रयोग करेंगे, हैव का। तो क्या हो जाएगा, I along with my friends have, ये हो गया हैव। तो ये कुछ सिंपल सिंपल से सेंटेंसेस थे जो आप जिनको SUBJECT VERB AGREEMENT की प्रैक्टिस के लिए यूज कर सकते हो, ये आप करते कर लेना। लगभग लगभग जो SUBJECT VERB AGREEMENT के जो टॉपिक्स हैं वो कंप्लीट हो गए हैं। इन टॉपिक्स को आप प्रैक्टिस, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना और अच्छे से तैयार हो जाएगा। आज के लिए इतना ही इनफ, और इसकी प्रैक्टिस आप करेंगे ऐसा मैं सोचता हूं। यदि कोई डाउट हो तो आप अपना कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं।
ठीक है, thank you. बस आज का यही टॉपिक ओवर होता है, आप कर लेंगे।